SMC BM शाह कार्डियक सेंटर शास्त्री नगर सुपेला भिलाई में बुधवार को एक दिवर से निशुलक हिर्दैरोग जाच एवं परामर्ष शेविर का आयुजन किया गया इस शेविर में दरजनों लोगों को हिर्दै से संबंधी से जाच कर चिकित्सकी परामर्ष दिये गए शेविर में जाच कराने आने वाले सभी लोगों की इभिन तरह की स्वास्त जाच जिसमें ब्लड प्रेशर, ब्लड शुगर, इसीजी सहीद, कई अन्य तरह की नेशुलक जाच एवं परामर्ष दिया गया हिर्दै रोपिशगे, डॉक्टर सत्य सुरेवंशी ने शिविर में आई मरीजों की समस्याओं को सुना और मरीजों की मेडिकल हिस्ट्री देखने के बाद उची सलाह दी डॉक्टर सुरेवंशी ने बताया कि मानव शरीर में हिर्दै की नेमीत धड़कनों से ही उसका जीवन चलता है बैलून की तरह नाजुक दिल की बिमारी के लिए विशेश देखभारव इलाज जरूरी है डॉक्टर सुरेवंशी ने इस भागांभाग वाली दुनिया में युवाओं को धुम्रपान चोड़ने और खाने में कम नमक लेने की सलाह दी साथ ही मॉर्निंग वाप करने और खाने में हरी सबजी के इस्तिमाल करने के भी बात कही काफी सारे पेशंट्स हैं तादार में लोग आ रहे हैं तो कई पेशंट्स हैं कई बाख इक बागी ओट तो होी रहे आपर तो पीछेंट्स को कमें भी ब्रॉबलम समझ में आ रही हैं जीश एक चोटा बच्छा था उसके मेरा आइपक lab बुलाया तो यह शिविर ऐसा है कि आपने अभी तक जो शिवर देखे होंगे, वहां पर ECG, एको होकर, वहीं पर रुख जाती थी बाते हैं, यह शिवर यहां से आगे जाएगा, क्योंकि जो complete समादान है, वो सिफ जान से नहीं है, इलाज से है, तो यहां पर इलाज होने के बाद, बिमारी पता होने के बाद, उसका पूरा संपूर ने ट्रिट्मेंट भी यहां पर हो रहा है, तो एक नई बात है, इस करके काम में जो है, और जो गौर्वर्मेंट के त्रू जो सुविदाय है, आईश्मान है, उसका भी हम यूज करके मरीज को फायदा पहुचा रहा है, जैसे कि इस busy schedule में, अपने व हम पहले कर लें, जाधन की तुफान आ जाए, उसके बाद हटबड़ी करेंगे, तो फिर solution नहीं निकलता, तो इसलिए एक concept है executive health check-up का, जो 25 years में हम बोलता है, करना है, जिसमे ECG, Ecotem, TMT, Colesterol की जाच, यह सारी चीजे होती है, उसके बाद हर 5 साल में आपको कराना है, अगर कोई risk factor नहीं है, अगर आपको diabetes है, अगर आप smoking करते हैं, आपके घर में किसी को heart attack की समस्या है, या आपको कोई problem है, तो उसके बाद हर साल कराना है, डाइबिटिक मरीज जो है, हमको बहुत cautious रहना है, क्योंकि उनको silent heart attack आ सकता है, तो उनको हर साल के check-up, annual जैसे हम अपना birthday मनाते हैं, वैसे करते रहना चाहिए, और अगर हम जाज करते हैं, तो 12% जो general population है, अगर 40 साल के बाद, उनने 12% लोग positive आते हैं, और उनको कोई तकलीक नहीं होती है, तो treatment test जो है, इसमें बहुत अच्छा जाज होता है, जिससे बीमारी नहीं होने के पहले भी हमें blockage पता चल जाते हैं, और ये best time होता है, इलाज कराने के लिए, और अगर हमको इलाज भी कराने, तो check-up हो गया, उसके बाद में healthy lifestyle, वो हमें सब के लिए जरूरी है, कोरोना के बाद हम देख रहे हैं, कि heart attack का incidence बढ़ रहा है, या वैसे भी, अगर मैं बात करता हूं, 30 साल पहले की तो पहले 55 साल, 65 साल में heart attack आ रहा था, आज कल आप जान रहे होंगे, आपके बहुत सारे relatives भी, और यंग patient की death हो जाती है, 35-40 years में heart attack को लेकर, तो एक healthy lifestyle जिसमें regular exercise, risk walking, yoga, pranayama, meditation और एक healthy lifestyle, जिसमें बहुत सारे vegetables और fruits खाना हैं हमको, और जो unhealthy foods हैं, unhealthy habits, क्योंकि ये lifestyle disease है, हमारी lifestyle ठीक रहेंगी, क्यों हुआ से हमको ये करना है कि हम क्या कर सकते हैं, हम ये कर सकते हैं कि regular दवाही लेना है, lifestyle को अपने ठीक करना है, ताकि हम बचाव कर सके, इसके बाद भी 100% तो होगा नहीं, तो अगर बिमारी भी हो जाती है, तो इसके बाद मन में लोगों की बह अग्योग्राफी, एंजोप्लास्टी, ये बहुत बड़ी बात लिए, एंजोग्राफी में हाड़ी 5 मिनिट का समय लगता है, एंजोप्लास्टी में आदा घंटे का समय लगता है, आप नेक्स दे डिस्चार्च हो जाती है, तो घबराईए नहीं, रेगूलर चेक अप कर अगर चेक अपने प्रॉब्लम आती है, तो प्रॉब्लम का सॉलुशन बहुत असान हो गया है, अविलेबल हो गया है, आप तक पहुँच गया है, तो उसका लाम उठाईए और खुद भी स्वस्त रहिए, और अपने परिवार को भी स्वस्त रखी, अपने समाज को भी आपका शिवराओजद किया है हाट मरीजां के लिए, इसमें ब्लड फ्रिशर है, शुगर है, और वो मरीज जिनकों की हाट में पें, चेस्ट पें उगर रहता है, जिनको हाट की नसों को आफ्स्रक्षन है, इसके अलावा और भी जो बच्चे हैं जिनको हाट की कोई बिमा कोई उनका आगे इलाज नहीं हुआ है उनको हम देख रहे हैं और जलूरी होने पर उनके आपरेशन होने जो भी होगा वो सब करवानी की विवस्ता करेंगे वेडिकल तरपी कर रहे हैं उसके अलावा एंजिग्राफी करेंगे सब्सकर को जरूरी तो इसकी वेवस्ता से स्मसी में है तो सब्सकर करेंगा पूरा आप पेशिंट्स को फॉलो करेंगे, उनके नंबर्स बगरा रखे हैं हम लोगोंने, उनको कोई आगे कोई प्रॉलम होती है, या वो किसी वज़े से नहीं करा पाते हैं, क्यों नहीं करा पाते हैं, किसी का कोई बरती है, किसी की शादी है, कुछ है, बार में कराते हैं झाल झाल झाल